गाइस, हमसे बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं कि सर अगर हमें प्रॉपर वे में java stack पे मास्टरी हासिल करनी है तो क्या टेक्नोलॉजीज हमें किस ऑर्डर में सीखनी चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, क्या टेक्नोलॉजीज किस ऑर्डर में सीखनी चाहिए, वो कौन सी जावा की टेक्नोलॉजीज़ हैं जो हम पहले सीखें, बाद में सीखें, बीच में सीखें, और कैसे हम लोग लास्ट तक पहुँचेंगे, कैसे हम लोग माइक्रो सर्विसेज वगैरह तक पहुँचेंगे। तो इस वीडियो में मैं यही सारी चीज़ें बात करने वाला हूँ, कंप्लीट बात करने वाला हूँ। मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा लास्ट में, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। आप उन सारी टेक्नोलॉजीज़ को उसी ऑर्डर में अगर सीखते हो तो आपको बहुत ही आसानी, बहुत ही आसानी होगी और बहुत आप स्मूथली से क्या कर पाओगे, आप java stack में मास्टरी हासिल कर पाओगे। जी हाँ फ्रेंड, अब यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट जो हैं वो बताना चाहूँगा कि कोई ज़रूरी नहीं जो ऑर्डर में बताने जा रहा हूँ आप वही ऑर्डर फॉलो करके आप java stack पे आप मास्टरी हासिल करो। यहाँ पे आप ऑर्डर चेंज भी कर सकते हो, करने को तो आप डायरेक्टली Spring Boot सीख सकते हो, बट और यहाँ पे कंपनी की भी रिक्वायरमेंट होती है कि आप किस ऑर्डर में आप सीख रहे हो। सपोज आप किसी कंपनी में जॉब करते हो तो अगर आपको उन्होंने Spring Boot सीखने के लिए दिया तो आप कोर जावा से शुरू करोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। हो सकता है कि कंपनी आपको उतना टाइम ना दे, तो आपको कुछ बीच में स्किप करना पड़ेगा, कुछ शॉर्टकट्स मारने पड़ेंगे, कुछ क्रैश कोर्स देखने पड़ेंगे, तो सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, देन आप वो काम अचीव कर पाओगे। बट यहाँ अगर मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपके पास एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है, एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है टेक्नोलॉजी को सीखने के लिए, तो वो चीज़ मैं अपने दिमाग में रख करके ये चीज़ बताने जा रहा हूँ कि आप उस ऑर्डर में करोगे, क्योंकि मैंने भी मोस्टली वही ऑर्डर फॉलो किया है और आज मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ कि भाई आप ये चीज़ इस ऑर्डर में सीखोगे तो आपको ज़्यादा ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी और बहुत अच्छे तरीके से आप चीज़ें सीख पाओगे। सीखने को तो आप बहुत डायरेक्टली भी चीज़ें सीख सकते हो, बीच में चीज़ें सीखते हो, बहुत सारी चीज़ें लोग पहले सीखते हैं, देन जो पहले चीज़ें सीखनी चाहिए वो बाद में सीखते हैं। आप खुद एग्जाम्पल सोचो, बहुत सारे लोग कार चलाना जानते हैं बट बाइक चलाना नहीं जानते हैं। बट होता क्या है कि एक प्रॉपर तरीका होता है कि आप साइकिल सीखो, बाइक सीखो, देन आप फोर व्हीलर पे जाओ। यहाँ भी, भी मैं वही केस समझ रहा हूँ, मैं एकदम शुरू से बताऊंगा। अगर आपको एम्पल अमाउंट टाइम है तो आप टाइम है तो यही ऑर्डर फॉलो करिए, आपको एक बेस्ट रिजल्ट देगा। लास्ट में चार चीज़ें मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट बताऊंगा, अगर आप वो चार चीज़ें ध्यान रखोगे तो कोई भी टेक्नोलॉजी, जावा ही नहीं, कोई भी टेक्नोलॉजी में आप बहुत आसानी से मास्टरी हासिल कर सकते हो। तो आप वो चारों पॉइंट्स को सुनने और समझने के लिए आप वीडियो को कंटिन्यू करिए और चलते हैं हम कंप्यूटर स्क्रीन पे, और वहाँ मैं स्लाइड के थ्रू समझाता हूँ ये सारे पॉइंट्स कि कौन सी टेक्नोलॉजी कब सीखोगे तो क्या फ़ायदा है और क्या इंपॉर्टेंस होगा। चलते हैं स्क्रीन पे और वहाँ पे हम लोग बात करते हैं।
तो guys, how to master Java stack. अब हम लोग चलते हैं और आगे बढ़ते हैं कि बेसिकली हम लोग कैसे जावा पे मास्टरी हासिल कर पाएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट मैं जो बताऊंगा आपको वो है स्टार्ट फ्रॉम बेसिक। कोई भी टेक्नोलॉजी अगर आप सीखते हो तो आपको बेसिक से ही स्टार्ट करना चाहिए। तो मैं फिर से बताऊंगा कि हो सकता है कि ये वीडियो कोई बिगिनर देख रहा हो या कोई मीडियम लेवल का बंदा देख रहा हो, इंटरमीडिएट देख रहा हो या कोई प्रोफेशनल देख रहा हो, बट मैं ऐसा गाइड करूंगा कि एक इंटरमीडिएट बंदा जो बेसिक या फिर जो फ्रेशर है वो भी कैसे सीख, कैसे सीख सकता है। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करना चाहिए बेसिक से ही, हमेशा बेसिक से स्टार्ट करना चाहिए। क्यों? उसका भी रीजन है, क्योंकि अगर आप बेसिक से स्टार्ट करते हो तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे, तभी आप एडवांस की चीज़ें सीख पाओगे। क्योंकि अगर मान लो आप डायरेक्टली माइक्रो सर्विसेज पे जाते हो और सीखते भी हो तो आपको वहाँ पे ऊप्स कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी, आपको वहाँ पे थ्रेड्स कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी, आपको यहाँ डेटा टाइप्स की ज़रूरत पड़ेगी, बहुत सारे कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर आप बेसिक्स ही नहीं सीखे रहोगे तो आप वहाँ पे एडवांस कॉन्सेप्ट्स नहीं सीख पाओगे, थोड़ा सा दिक्कत होगी, थोड़ा क्या मैं तो कहूँगा बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, क्योंकि जैसा मेरा एक्सपीरियंस है जब भी मैं कोई एडवांस कॉन्सेप्ट सीखता हूँ तो मैं तो हमेशा कोशिश करूँगा, या मैं भी सिखाने की, बच्चों को सिखाने की भी कोशिश करता हूँ, तो आप सबसे पहले मास्टरी हासिल करिए। एक डेढ़ महीना, दो महीना, तीन महीना, जितना भी आपके पास टाइम है वो दीजिए बेसिक को सीखने के लिए। जैसे कोर जावा, जैसे कोर जावा, अब मैं यहाँ पे java stack की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले आपको मास्टरी हासिल करना है कोर जावा या जावा कोर या जे टू एस ई। सबसे पहले आप बेसिक कॉन्सेप्ट वहाँ पे सीखिए, सारे बेसिक कॉन्सेप्ट, जैसे बेसिक्स में डेटा टाइप्स वगैरह क्या होता है, इवन मैं तो कहूँगा हिस्ट्री के बारे में भी आपको जानना चाहिए कि कैसे जावा बनी, क्यों बनी जावा, एंड उसके बाद packages, polymorphism, exception, networking, multi threading. और साथ एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, मेरा एक्सपीरियंस जैसा है कि आप जैसे ही कोर जावा सीख रहे हो और ये सारे कॉन्सेप्ट्स आप सीख रहे हो तो आपको वहाँ पे JDBC भी सीख लेना चाहिए, जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी भी सीख लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि अभी मैं बताऊंगा कि जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी क्या बेसिकली इंपॉर्टेंस रोल प्ले करेगी अगर आप कोर जावा के साथ ही सीख लोगे तो, और अगर नहीं सीखोगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। मैं अभी सब चीज़ एकदम अच्छे से बताता हूँ और एकदम ट्रूथ क्या है ये भी बताता हूँ। तो सपोज ये सारे कॉन्सेप्ट्स आप, आपने सीख लिए, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपने कोर जावा में स्विंग चैप्टर भी सीखा होगा या AWT सीखा होगा या जावा FX सीखा होगा अगर आप सीख रहे हो तो। उसी के साथ साथ अगर आपने JDBC Java database connectivity सीख लिया तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि भाई आप कम से कम एक प्रोजेक्ट तो बनाओ बनाओ। अब वहां पे प्रोजेक्ट की बात आती है तो आप कौन कौन सी टेक्नोलॉजी पे प्रोजेक्ट बनाओगे, तो क्योंकि आपने यहाँ पे AWT सीखा है या फिर स्विंग सीखा है तो ज़्यादा मैक्सिमम चांसेस है कि आप इन्हीं टेक्नोलॉजी को यूज़ करके आप प्रोजेक्ट बनाओगे, स्विंग या फिर जावा FX या फिर आप AWT use करके ही एक प्रोजेक्ट बनाओगे। तो मैं कम से कम बोलूँ, अगर आपको मान लो जल्दी भी है तो मैं कहूँगा कम से कम एक छोटा प्रोजेक्ट बनाओ, उसका स्ट्रक्चर समझो एंड JDBC को यूज़ करो, डेटाबेस को यूज़ करो प्रोजेक्ट बनाने के लिए। भाई यहाँ पे डायरेक्टली बहुत सारे नॉर्मल प्रोजेक्ट्स लोग बनवा देते हैं, लेकिन कोशिश करो वो सारे प्रोजेक्ट तो ठीक है, चीज़ों को समझने के लिए ठीक है, बट आप कोशिश करो एक ऐसा प्रोजेक्ट बनाओ जिसमें आप क्या करो, कोर जावा यूज़ करो, साथ ही साथ में डेटाबेस यूज़ करो, चाहे आप लाइब्रेरी मैनेजमेंट का प्रोजेक्ट बनाओ, स्कूल मैनेजमेंट का, एंड किसी का भी प्रोजेक्ट बनाओ, बट एटलीस्ट एक छोटा मोटा प्रोजेक्ट विथ डेटाबेस आपको आना चाहिए। अगर आपने डेटाबेस के साथ प्रोजेक्ट नहीं किया तो मतलब आपको उतना एक्सपीरियंस फीलिंग नहीं आएगी, आपके पास नॉर्मल नोटपैड टाइप का प्रोजेक्ट हो जाएगा, कैलकुलेटर टाइप का प्रोजेक्ट हो जाएगा। बट मेरी रिकमेंडेशन है कि आप कम से कम एक डेटाबेस लेवल का प्रोजेक्ट बनाओ। तो यहाँ तक का सारे बेसिक्स हो गए हैं। सारे बेसिक्स का मतलब आपको कोर जावा हो गई, यहाँ पे एक प्रोजेक्ट भी हो गया, और जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं packages, exception, networking, multi threading, वो भी हो गया। I think आपको ये चीज़ें समझ में आ गई। जब आपको डेटाबेस के साथ एक प्रोजेक्ट हो जाएगा, मैं रिकमेंड करता हूँ हमेशा कि आप एक प्रोजेक्ट जरूर से जरूर करो डेटाबेस के साथ। ये कर लोगे तो भाई आपके साथ मतलब आप एकदम समझ लो एक अच्छे लेवल पे हो गए, एक प्रो हो गए। मैं, मैं मतलब सिंपली यही बताना चाह रहा हूँ।
नेक्स्ट अगर आप बढ़ते हैं देन आप एडवांस जावा की तरफ बढ़ो। एक चीज़ मैं यहाँ पे और मेंशन करना चाह रहा हूँ, अगर आप एंड्रॉइड सीख रहे हो तो आप कोर जावा के बाद डायरेक्ट एंड्रॉइड पे जा सकते हो। ऊप्स के कॉन्सेप्ट आपके इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है वहाँ पे, तो ऊप्स को आप, आपको अच्छे से आनी चाहिए। मल्टी थ्रेडिंग, नेटवर्किंग, ये सारी चीज़ें आ रही, कोर जावा का एक प्रोजेक्ट बना लियो तो आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करोगे तो एंड्रॉइड में। तो आप कोर जावा के बाद एंड्रॉइड पे जा सकते हो, और जब एंड्रॉइड सीखोगे तो आपको बहुत सारी टेक्नोलॉजीज और सीखनी पड़ेंगी, जैसे एडवांस वेब एपीआईज वगैरह, कॉलिंग कैसे करनी है या एपीआईज बनानी कैसे है, तो वो सब चीज़ बात की बात है, वो एंड्रॉइड में आप वहाँ पर सीख सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं आप एडवांस जावा सीखो, मतलब आप एंड्रॉइड के साथ भी वो सब चीज़ सीख सकते हो। तो एंड्रॉइड का एक पाथ अलग है, आप कहोगे तो उसका मैं वीडियो बना दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सब लोग मुझे बताओ कि भाई एंड्रॉइड का लर्निंग पाथ अगर आपको चाहिए, मास्टरी कैसे हासिल करनी है, तो मैं वो भी बना दूंगा, कोई भी इशू नहीं है हमारे साथ। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहा था, इसलिए मैं ये टॉपिक पिकअप किया हूँ। देन अगर मैं java stack में मूव करूँ आगे, तो आप कोर जावा के बाद एडवांस जावा में मूव, मूव कर सकते हो, जिसको हम लोग जे टू डबल ई बोलते हैं, या J, J double E Java enterprise edition, J two Java to platform enterprise edition, ठीक है। तो इसमें क्या आपको सीखना है, जेडीबीसी आप ऑलरेडी सीख चुके हो, जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी क्या होता है, तो आपको एक बेसिक आइडिया होगा कि एक जावा का एप्लीकेशन है वो डेटाबेस के साथ कम्युनिकेट कर सकता है और काफ़ी चीज़ें कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली आपको स्टार्ट कर देना है सर्वलेट टॉपिक्स के साथ कि बेसिकली जावा का प्रोग्राम सर्वर साइड पे कैसे हो जाएगा, रिक्वेस्ट को कैसे हैंडल करेगा, कैसे सर्वलेट बनाते हैं, सर्वलेट बनाते हैं, कैसे रिक्वेस्ट को, कैसे डेटा भेजते हैं क्लाइंट सर्वर से, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं अगर आप एक वेब एप्लीकेशन की बात करते हो तो। वहाँ पे जब कोई वेबसाइट वगैरह बनाते हो तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, तो ये चीज़ आनी चाहिए आपको प्रैक्टिकली आनी चाहिए। वेब सर्वर को इंस्टॉल करना, कॉन्फ़िगर करना, आईडीज, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। देन आपको वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स पता चलेंगी सर्वलेट में, तो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा जेएसपी। तो ऑब्वियसली बात है आप इंटरेस्ट लेने लगोगे कि भाई ये मेरे साथ दिक्कत आ रही है तो इसको सॉल्व कैसे किया जाए, तो वहां पे आएगा जेएसपी कि भाई जेएसपी में आप डायरेक्टली पेजेस लिखने पड़ रहे हैं, आपको यहाँ पे डायरेक्ट हर बार के लिए हर एक रिक्वेस्ट हैंडल करने के लिए आपको यहाँ पे क्लासेस नहीं बनानी पड़ रही है। जेएसपी में डायरेक्ट आप पेजेस लिख करके काम कर सकते हो, ऑटोमेटिक सर्वलेट क्रिएट हो जाएगा। देन फिल्टर्स वगैरह भी कॉन्सेप्ट आप सीख लो, क्योंकि जरूरी है जब आप एडवांस फ्रेमवर्क की तरफ मूव करते हो तो फिल्टर्स, इंटरसेप्टर वगैरह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑथेंटिकेशन के लिए फिल्टर यूज होते हैं, तमाम तरीके की चीज़ के लिए फिल्टर्स यूज होते हैं। एंड इसमें भी मैं कहूँगा आप एक प्रोजेक्ट प्रो लेवल का बनाओ कम से कम। सबसे बेस्ट लर्निंग है, आप जावा का स्टैक क्यों सीख रहे हो भाई, प्रोजेक्ट एंड सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए तो आप स्टैक सीख रहे हो। आप खुद सोचो तो आप प्रोजेक्ट नहीं बनाओगे, सारा कॉन्सेप्ट आप थ्योरेटिकल लेवल पे ही सीखते रहोगे तो फिर मतलब मजा भी नहीं आएगा। सपोज आप इंटरव्यू के लिए भी सीख रहे हो तब भी आपके रेज्यूमे में एक प्रोजेक्ट एटलीस्ट होना चाहिए। तो आप एक प्रोजेक्ट बनाओ अच्छे लेवल का जिसमें आप सर्वलेट यूज करो, जेएसपी यूज करो, डेटाबेस यूज करो, जेडीबीसी यूज करो, इन पूरा काम करके पूरा मतलब पूरा जितनी चीजें आपने सीखी उसको इकट्ठा करके एक बढ़िया सा प्रोजेक्ट बनाओ। सर्वलेट, जेएसपी, फिल्टर्स, ये सब आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, वहाँ पे एकदम यूट्यूब पे बेस्ट ट्यूटोरियल आपको मिल जाएंगे, वहाँ से देख सकते हो। करीब करीब मैंने 80 से 90 वीडियोस बनाए हैं, अगर आप वन टू लास्ट तक फॉलो कर लोगे तो मेरी गारंटी है कि गारंटी से आप सर्वलेट, जेएसपी, फिल्टर्स और एक प्रोजेक्ट भी सीख जाओगे। प्रोजेक्ट इतना है कि भाई आप उसको डिप्लॉय और रन तो नहीं कर, डिप्लॉय कर सकते हो, बट डिप्लॉय मतलब उस कह सकते हो प्रोडक्शन लेवल का तो प्रोजेक्ट नहीं है, आप उसमें बिजनेस तो नहीं कर सकते, उसके लिए बहुत ज़्यादा आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वगैरह भी ध्यान देना होता है, कैसे किस एफिशिएंसी के साथ प्रोजेक्ट चल रहा है, बट सीखने के लिए इनफ है। इतना सीख लो कि भाई आप आगे अगर आगे स्टैक की टेक्नोलॉजी पे मूव करो तो वहाँ पे दिक्कत ना हो। तो वहाँ पे आप जाओगे मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में, वहाँ पे सर्वलेट, जेएसपी फिल्टर्स और प्रोजेक्ट्स भी मिल जाएंगे। अगर मान लो इतना आपने सीख लिया, प्रोजेक्ट भी कर लिया, कम से कम मैं तो रिकमेंड करूंगा कि भाई आप प्रोजेक्ट जरूर करो। बहुत सारे लोग क्या होते हैं सर्वर से डायरेक्ट जेएसपी पे आते हैं, जेएसपी से डायरेक्ट फ्रेमवर्क पे चले जाते हैं। तो अगर आपने इतना कर लिया तभी आप फ्रेमवर्क की तरफ मूव करो। अब फ्रेमवर्क मैं तो जब सीख रहा था तो मैं पर्सनली अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि जब मैं सर्वलेट से और जेएसपी से वेबसाइट को बना रहा था तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी वेबसाइट बनाने के लिए, बहुत ज़्यादा कोड लिखना पड़ रहा था। हमारा कोड हालांकि एमवीसी पैटर्न में फॉलो तो कर रहा था बार बार, अलग से मॉडल बना के, व्यू बना के, कंट्रोलर बना के, बट वो मज़ा नहीं आ रहा था, ठीक है। तो फ्रेमवर्क जब तक आप नहीं यूज़ करोगे तब तक आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी आप पैटर्न को फॉलो करने के लिए। हमारे साथ क्या दिक्कत हो रही थी, मैं एक प्रोजेक्ट बना रहा था यहाँ पे, तो हमारे पास साथ दिक्कत हो रही थी कि हम अपने अकॉर्डिंग में यूआरएल्स को नहीं क्लीन कर पा रहा था। वहाँ पे डॉट जेएसपी यूआरएल में आ जा रहा था। जब हम कोई डेटा भेज रहे हैं यूआरएल में, टॉपिक का नाम भेज रहे हैं या हम आईडी भेज रहे हैं, तो हमें क्वेश्चन लगा के भेजना पड़ रहा था, मतलब ऐसा पैरामीटर भेजना पड़ रहा था। तो हम बार बार सर्च कर रहे थे कि भाई कैसे हम अपने यूआरएल्स को क्लीन बनाएं, स्लैश के बाद हम पहले डॉट जेएसपी हटाएं, फिर उसके बाद हम लोग कैसे बनाएं। मैंने बहुत ज़्यादा इंटरनेट पे सर्च किया, देन मुझे पता चला कि भाई अगर मैं फ्रेमवर्क सीखता हूँ स्ट्रट या फिर स्प्रिंग एमवीसी, तो वहाँ पे हमें ये फीचर ऑटोमेटिक मिल जाता है कि हम क्या कर सकते हैं, अपने यूआरएल्स को क्लीन बना सकते हैं, डेटा वहाँ भेज सकते हैं। देन मैंने जो कमियां मुझे सर्वलेट जेएसपी और फिल्टर सर्वलेट जेएसपी वगैरह प्रोजेक्ट बनाते समय लगी, उन कमियों को रिमूव करने के लिए मैंने फ्रेमवर्क को सीखा। तो वहाँ पे मुझे इंटरेस्ट आ रहा था और मज़ा भी आ रहा था काम करने में, क्योंकि हम सर्वलेट जेएसपी से कोर टेक्नोलॉजी से मूव कर रहे थे फ्रेमवर्क्स पे अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए। ये तो मैंने सिर्फ एक एग्जांपल बताया था, तब आपको इंटरेस्ट भी आएगा कि अच्छा फ्रेमवर्क्स क्यों हैं, इनकी ज़रूरत क्या है, ठीक है। तो अब आप फ्रेमवर्क्स की तरफ मूव कर जाओगे एंड वहाँ पे आप सीखोगे कि भाई डेटाबेस के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएगी। जब मैं प्रोजेक्ट बना रहा था तो मेरे साथ भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी, हर बार क्वेरी लिखनी पड़ रही थी, हर एक के लिए आपको काम करना पड़ रहा था, मतलब हर बार डाओ क्लासेस बनानी पड़ रही है और हर बार एक क्वेरी लिखनी पड़ रही है, क्वेरी लिखनी पड़ रही है, जबकि जावा क्लासेस भी आप लिख रहे थे। तब मुझे मतलब मतलब एक बार जैसे स्टार्ट करोगे तब तो ठीक है, लेकिन हर एक फंक्शनैलिटी के क्वेरी के लिखने के लिए आपको थोड़ा सा दिक्कत होगी। डेटाबेस इंडिपेंडेंट क्वेरी लिखनी पड़ रही थी जेडीबीसी में। तो अब मैंने वहां से सॉल्यूशन स्टार्ट शुरू करना स्टार्ट किया कि यार कोई ऐसा तरीका नहीं है कि मुझे क्वेरी ना लिखनी पड़े, डायरेक्टली काम हो जाए। तब मुझे यहाँ ओआरएम का कॉन्सेप्ट मिला और हाइबरनेट मैंने सीखा कि भाई हम लोग क्या करेंगे, एक टेबल बना लेंगे और एक क्लास बना लेंगे, दोनों को मैप कर देंगे हाइबरनेट की हेल्प से, ओआरएम ऑब्जेक्ट रिलेशनल मैपिंग।
मैप करने के बाद हमें अपने आप से कुछ फंक्शंस मिल जाएंगे, हमें कुछ मेथड्स मिल जाएंगे, हमारा ऑब्जेक्ट डायरेक्ट मैं सेव कॉल करूं, क्वेरी अपने आप से बन जाएगी। वाओ, मतलब मजा। ये चीज तो मैंने जब पहली बार इंप्लीमेंट की अपने प्रोजेक्ट में, मतलब मजा ही आ गया। तो अगर आप चीज़ों को समझोगे ना तो आपको सीखने में भी बहुत ज़्यादा आसानी होगी। प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट अगर उस हिसाब से है तो आप चीज़ों को बहुत आसानी से सीखोगे। देन आप फ्रेमवर्क की तरफ पढ़ सकते हो, हाइबरनेट एंड जेपीए सीख सकते हो। हाइबरनेट पहले मैंने सीखा था, फिर मैंने सोचा इसका स्टैंडर्डाइजेशन क्या है, तो मैंने जेपीए के बारे में पढ़ा, ये सारी चीज़ें पढ़ा। देन आप स्प्रिंग सीखो, स्प्रिंग में बहुत सारे मॉड्यूल है, स्प्रिंग कोर सीखो, ओआरएम सीखो, एमवीसी सीखो, and N number of modules हैं। आप वहाँ पे जाके एक एक मॉड्यूल्स आप जरूर से सीखो और मतलब टाइम दो प्रॉपर। देन उसके बाद जब आप स्प्रिंग बना लो, स्प्रिंग पे काम कर लो, देन मैं रिकमेंड करूंगा कि उसके बाद आप स्प्रिंग बूट और बूट के बाद आप माइक्रो सर्विसेज करो। तो यहाँ पे ये माइक्रो सर्विसेज तो मैं यहाँ पे कह दूंगा कि अभी इस चीज़ को छोड़ दो, स्प्रिंग बूट इसके बाद सीखो। आप स्प्रिंग बूट जब सीखोगे तब आपको पता चलेगा कि अच्छा, जो दिक्कत स्प्रिंग नॉर्मल स्प्रिंग फ्रेमवर्क में, स्प्रिंग एमवीसी में हो रही थी, स्प्रिंग बूट ने वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया है। आपको क्या करना पड़ रहा है, स्प्रिंग बूट में बहुत सारी चीज़ें, एम्बेडेड सर्वर वगैरह मिल जाएगा, कॉन्फ़िगरेशन नहीं करनी पड़ेगी, तो आपको एक मतलब समझ रहे हो एक प्रो वाली फीलिंग आएगी, यार फर्जी का मैंने वो सब चीज़ पढ़ा, बट हाँ वो सब चीज़ इंपॉर्टेंट थी, कॉन्सेप्ट जानना इंपॉर्टेंट है कि वो कैसे काम कर रहा है, कॉन्फ़िगरेशन कैसे हो रही है। स्प्रिंग बूट की हेल्प से आप जरूर से जरूर से प्रोजेक्ट बनाइए एंड देन उसके बाद आप माइक्रो सर्विसेज करिए। तो मैं क्या करूंगा यार, इसको हटा देता हूँ, स्प्रिंग बूट के बाद माइक्रो सर्विसेज करिए, और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे मैं कॉमा लगा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं कॉमा लगा देता हूँ, जिससे कि कॉमा मतलब स्प्रिंग बूट के बाद आप माइक्रो सर्विसेज सीखिए एंड देन आप प्रोजेक्ट्स को क्रिएट करिए। Micro services is one of the most important है अगर आप बड़े कंपनी को टारगेट कर रहे हो। और माइक्रो सर्विसेज मतलब काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां यूज़ करती हैं जो जिनको मोनोलिथिक आर्किटेक्चर पे काम नहीं करना, या उनका प्रोजेक्ट कुछ ज़्यादा बड़ा है, ज़्यादा बड़ी टीम है, तो वो लोग माइक्रो सर्विसेज पे काम करती हैं। स्प्रिंग बूट तक का आप सीख लोगे, देन माइक्रो सर्विसेज को आप सीखोगे तो आपको खुद एक मतलब फीलिंग आएगी कि हाँ ये जो प्रॉब्लम मोनोलिथिक आर्किटेक्चर में थी उसको सॉल्व किया है किसने, माइक्रो सर्विसेज ने। और माइक्रो सर्विसेज एक पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है जो कि इंप्लीमेंट होता है स्प्रिंग बूट वगैरह को यूज़ करके, एंड वो एक पैटर्न है, डिजाइन पैटर्न है जो इंप्लीमेंट होता है स्प्रिंग बूट वगैरह से यूज़ कर रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी तक का तो स्प्रिंग बूट में ही टेक्नोलॉजी है, एंड देन माइक्रो सर्विसेज एक तरीके कह सकते हैं आर्किटेक्चर है, जैसे ऊप से माइक्रो सर्विसेज आप स्प्रिंग बूट की हेल्प से भी कर सकते हो, आप नोड जेएस वगैरह की हेल्प से भी कर सकते हो, बहुत सारे तरीके। तो अगर आप यहाँ तक सीख लेते हो काम करना, प्रोजेक्ट्स बनाना, ये सारे टेक्नोलॉजी स्टैक, तो आप एक प्रो बन चुके हो और किसी कैसा भी जावा का इंटरव्यू आप उसको निकाल सकते हो, किसी भी कंपनी में आप जॉब ले सकते हो एज अ जावा डेवलपर, ये मेरी गारंटी है। बट हाँ, प्रोजेक्ट्स करना मत भूलिएगा, यहाँ पे भी आप एक प्रोजेक्ट ज़रूर से ज़रूर कर लो। मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि एक प्रोजेक्ट आप ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे कर दीजिए। वन प्रोजेक्ट लिख दूंगा, वन प्रोजेक्ट, तो यहाँ पे मैं कलर हल्का सा वाइट कर लेता हूँ, ठीक है। एंड uh, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, फॉन्ट साइज को भी मैं क्या करता हूँ थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ, थर्टी कर देता हूँ। तो आप, मैं कहना चाहूँगा कि भाई यहाँ पे भी मैं वन स्प्रिंग बूट प्रोजेक्ट, ठीक है, सो one Spring Boot projects, ठीक है। तो अब यहाँ पे यहाँ तक का तो आपने टेक्नोलॉजी सीखने के लिए प्रोजेक्ट्स को बनाए। अब आप टेक्नोलॉजी को यूज़ करके अपने अकॉर्डिंग अपने आइडियाज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हो, अपने प्रोजेक्ट्स को क्रिएट कर सकते हो, आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, तमाम तरह की चीज़ें यूज़ करके और पैसा को कमा क्रिएट कर सकते हो। पैसा को मतलब आप कमा अर्न कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं आप अर्निंग करने के लिए। आप इतनी सारी चीज़ें सीखने के बाद, प्रोजेक्ट्स वगैरह सीखने के बाद तो, तो आप ट्रेनिंग दे सकते हो, यूट्यूब पे वीडियोस को क्रिएट कर सकते हो, हेल्पफुल वीडियोस को क्रिएट कर सकते हो, आसानी से सिखाओ चीज़ों को, या फिर आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, या फिर आप किसी कंपनी के प्रोजेक्ट्स पे काम कर सकते हो, बहुत सारे तरह की चीज़ें कर सकते हो। एक अपना स्टेटस और अपना एक लेवल बनाना होता है कि भाई हमारे लेवल है। अगर आपको वो लेवल बन चुका, आप सॉफ्टवेयर डेवलपर हो, आप चीज़ों को सिखा पा रहे हो अच्छे से, आपको नॉलेज है, आप अच्छे, आपकी लर्निंग स्किल्स है, तो आप बहुत सारे तरीके यूज़ कर सकते हो। अब चलते हैं, देखते हैं वो कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो ध्यान देनी है आपको किसी भी टेक्नोलॉजी को सीखने के लिए, क्योंकि गाइस रास्ता बहुत लंबा है, आना बहुत दूर है, मतलब मंजिल बहुत दूर है और रास्ता अगर आप सही से फॉलो करते गए तभी आप वहाँ तक पहुँच पाओगे। तो कुछ चीज़ें आपको रिमेंबर याद रखनी है दिमाग में, क्या चीज़ें फॉलो करनी है यहाँ तक पहुँचने के लिए, कोर जावा से लेके फ्रेमवर्क तक का पहुँचने के लिए। तो वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी इस यहाँ आपकी जर्नी में, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ आपको एक पेशेंस रखना है। जब आप चीज़ें सीखोगे तो बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, लंबी बहुत ज़्यादा बड़ी जर्नी बहुत ज़्यादा लंबी है, मैं अभी बता चुका हूँ। तो आपको एक पेशेंस रखना है कि भाई आज नहीं कल तो मैं कर लूँगा, मतलब आपको पेशेंस रख के काम करना है, ऐसा नहीं कि आप जल्दबाजी कर रहे हो। अगर आपको एज सच कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो, अगर आपको रिक्वायरमेंट है किसी कंपनी की, किसी किसी प्रोजेक्ट की, तो उस हिसाब से आप अपने अकॉर्डिंग चेंज चेंज हो सकते हो, कोई इशू नहीं, ठीक है। देन दूसरा पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो है basically focus on concepts and practical work. आप अपने प्रैक्टिकल वर्क और कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि जब आपको कॉन्सेप्ट्स आएंगे तभी आप प्रैक्टिकल वर्क इंप्लीमेंट कर पाओगे। अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होंगे तो आप प्रैक्टिकल वर्क नहीं कर पाओगे, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। तो आप पेशेंस के साथ साथ आप अपने जो सीख रहे हो उस पर ध्यान दो और प्रैक्टिकल वर्क पे ध्यान दो। उसके बाद आपको प्रॉपर टाइम भी देना है, गिव टाइम, टाइम को देना है अपने स्टडी पे। एंड लास्ट चीज़ मैं बताऊंगा, कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंसी नहीं रखोगे चीज़ों को सीखने में तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बोर हो जाओगे और मतलब मज़ा नहीं आएगा। तो मेरे मैं तो यही हमेशा फॉलो करता हूँ, जब भी कोई नई चीज़ सीखता हूँ तो मैं यही चार चीज़ पे फोकस करता हूँ। एक तो मैं पेशेंस रखता हूँ, मैं टाइम लगाता हूँ, महीना भर, पंद्रह दिन, दो महीना, चार महीना चीज़ों को सीखने के लिए। लेकिन मेरे दिमाग में रहता है कि अगर मैं पंद्रह दिन दूंगा तो मुझे इसमें मास्टरी हासिल करनी है, तो मैं उस हिसाब से काम करता हूँ। कॉन्सेप्ट्स और प्रैक्टिकल वर्क पे मैं ज़्यादा फोकस करता हूँ और प्रॉपर टाइम देता हूँ। अगर मैंने सोच लिया कि भाई दो घंटा मुझे देना ही देना है तो मैं डेली करके दो घंटा दूंगा ही दूंगा। एंड कंसिस्टेंसी, ऐसा मैं कभी नहीं करता हूँ कि मंडे को पढ़ूँ ट्यूसडे को ना पढ़ूँ। अगर मैं कोई चीज़ सीख रहा हूँ तो मैं मंडे को भी करता हूँ, ट्यूसडे, और प्रॉपर जब तक मेरा कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक मैं करता हूँ, चाहे कोई कुछ भी बोलता रहे। सो I think आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अगर आप ये वीडियो देख लोगे और इसको फॉलो कर लोगे तो आप ज़रूर से ज़रूर किसी भी टेक्नोलॉजी पे मास्टरी हासिल कर सकते हो। बट यहाँ कवर मैंने किया है क्या, जावा का स्टैक। सो I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी और आपका कोई और सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आप कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो करते हो, आप कौन सा टेक्निक फॉलो करते हो, कौन किन किन पॉइंट्स पे आप ध्यान देते हो किसी भी चीज़ को सीखने के लिए, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। वीडियो कैसी लगी कमेंट, कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। और मैं मिलता हूँ आपसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर आपका कोई सजेशन है, कोई टॉपिक है आपके दिमाग में जो आपको चीज़ें नहीं समझ में आ रही, तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता दीजिए, मैं आपका टॉपिक जरूर पिक करूंगा और वीडियो जरूर बनाऊंगा। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।